दमश्कार कबर समय जगत में आपका स्वागत हैं मैं हर्शिता जोरी आई नजर डालते हैं देश प्रदेश से जुड़ीता जिनोदे जीबद्या केंडरी के सदस्यों द्वारा इस कड़कडाती सर्दी में मुख आवारा पशुओं को जो चौक चौराहे पर बैठे रहते है उनको सर्दी से बचाने के लिए 50 किलो गुर, 10 किलो मैथी और सर्दों का तेल उप्योग कर गायों के लिए 60 किलो गुर मैथी के लड़ू बनाए गए हैं जो आवारा मुख पशुओं को सर्दी से बचाने के लिए खिलाए जाएंगे समीती के सदसे आयूच जैन घेतल ने बताया है कि दिन भर सभी सदस्यों ने मिलकर लड़ू को तयार किया है जिने रात को सभी मार्केट में घूम कर ये लड़ू गायों को खिलाएंगे समीती द्वारा ये भी कहा गया है कि अगर इसी प्रकार की सहयता मिलती है तो आगे भी है कार प्रतेक रभीवार को किया जाएगा समीती के संबेक पंक्यज, गीतांश, निशंक, अतिशे, दीपेश, मयंक, समयक, सूजल, संजुल, आदी सदस्यों ने बनवाने और खिलाने का सहयोग किया है बजार में निकले, वो दरशकों को बताएं जो इतनी करक़ाती सर्दी जो पढ़ रही है इसलिए ये मूग प्राणी है जैसे क्या है, जो इनसान तो है अपने बचाव कल लेता है कबड़े पेन के उनी कबड़े पेन कर लेकिन क्या है जो मूख प्राणी जो सड़कों पर घूम रहे हैं उनके बचाओ के लिए हम यह गोड़ और मेथी के लड़ू लेके आएं जो आवारा मवेसिया हैं जैसे गाहें नडवे हैं जो रोड़ों पर भठक रहे हैं इनके लिए सर्दी से बचाने के लिए गोड़ औ खिला रहे हैं जैनोदे जीब दया केंद्र यह गउशाला कहां पर रिष्टे थे यह सी दिगंबा जैन जैनोदे तीर नथिया जीब पर रिष्टे थे इसमें कमसां 85 गई हैं उपलब दें अभी लगवा कितने वर्ष होगा हैं इस गउशाला को करीवन तीन से चार साल हो अरी गउशाला में 365 दिन गाईों को खिलाते हैं रोज सुभा लड्डू तयार किये जाते हैं और यह हमने इसी साल मंदली द्वारे सामगरी न बनाया है और मार्केट में गाईों को खिला रहे हो चलिए ठीक है बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत अच्छा पुनीतकार आप लोग कर रहे हैं गौक सेवा पर हम सेवा होती है केमरामें धर्मेंदर जैन के साथ जितेंदर जैन गेदल की रिपोर्ट खबर समय चकत के लिए सिरूंड से जितेंद जैन की रिपोर्ट